हाँ भाई तो आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में हमारा जो सिक्स लेसन है, जिसका नाम है poet and Pancakes. Poet मतलब कवि और Pancakes का मतलब होता है एक मेकअप ब्रांड था, जिसे हम पैनकेक के नाम से एक मेकअप ब्रांड, केक मत समझ लेना, पैनकेक एक मेकअप ब्रांड था, मेकअप समझते हो, ठीक है। और ये कहानी एक्चुअल में ये लेसन लिखा है अशोक मित्रन ने। किसने लिखा है? अशोक मित्रन। अशोक मित्रन, ठीक है। अशोक मित्रन मद्रास में एक स्टूडियो था जिसका नाम था जेमिनी स्टूडियो, जिसे स्टार्ट किया था एस एस बासन ने, ठीक है। एस एस बासन जो कि उसके बॉस थे। उस स्टूडियो में अशोक मित्रन काम करते थे। तो उस स्टूडियो में उनकी जो भी यादें थीं अशोक मित्रन के एस एस बासन के साथ, स्टूडियो के साथ, ठीक है। उसमें एक कवि आए थे स्टीफन स्पेंडर, उनको लेकर, ठीक है। मेकअप रूम, खासकर उन्होंने मेकअप रूम के बारे में बताया है। उन्होंने बताया कि जो मेकअप रूम था वो उस बिल्डिंग में था जिसमें रॉबर्ट क्लाइव का अस्तबल होता था। रॉबर्ट क्लाइव वाइसराय थे अंग्रेजों के। उस समय वहाँ पर जब उनका अस्तबल होता था जिस कमरे में, उस कमरे में ही उसी बिल्डिंग में मेकअप रूम था। मेकअप रूम में पूरी इंडिया से, पूरे भारत के लोग काम करते थे। कोई मद्रासी, कोई गुजराती, कोई आंध्रीस, कोई बर्मीस, कोई ऐसे। तो वो एक इंटीग्रेटेड टीम थी सारे इंडियंस की। और मेकअप करवाना बहुत ज़्यादा कठिन होता था। एक वर्ड है फायरी माइजरी करके, जिसका मतलब होता है बहुत ही पीड़ा, कष्ट। क्या क्या होता था कि मेकअप रूम में ना, मेकअप रूम में चारों तरफ शीशे लगे थे और बहुत तेज़ लाइट जलती थी, तो उन लाइटों की जो रोशनी है वो रिफ्लेक्ट होती थी, मतलब ब्लेजिंग हीट कह लो। ब्लेजिंग हीट मतलब झुलसाने वाली गर्मी, जिससे वजह जितो जिसकी वजह से मेकअप करवाना बहुत कठिन हो जाता था। थोड़ा सा जो भी उन्होंने बताया इसके इस चैप्टर में अपनी यादों में, वो हंसी मजाक में बताया। तो वो कहते कि वो झुलसाने जैसा हो जाता था, और जब मेकअप करवा के आदमी निकलता था तो वो हीडियस मॉन्स्टर जैसा लगता था, मतलब बिल्कुल अलग लगता था, बेकार सा लगता था। सो, इस तरीके से वो इसके बारे में बताते हैं। वो उसमें जिक्र करते हैं कि एस एस वासन का कि वो बहुत ही होशियार व्यक्ति थे, एक जर्नलिस्ट थे, अखबार के मालिक थे और जेमिनी स्टूडियो के मालिक तो थे ही। वहाँ पर एक कुथार मंगलम सुबू करके थे जो नंबर टू पे आते थे स्टूडियो में एस एस वासन के बाद। एस एस वासन के बहुत वफादार व्यक्ति थे, जाति से ब्राह्मण थे, तो इसलिए उस समय जाति पात बहुत चलता था, तो उनको वैसे ही हर जगह जगह मिल जाती थी। दूसरा वो काम में बहुत अच्छे थे, सबका काम जानते थे वो, किसी के भी काम, हर किसी के काम को बता देते थे ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, तो वो एक अच्छी चीज़ थी उनके में अंदर। तीसरा वो क्या था कि बहुत ही वफादार थे एस एस वासन के, तो इसलिए भी वो एस एस वासन के करीब थे, एक उनकी एक क्वालिटी थी, ठीक है। तीसरा वो हमेशा खुश, चौथा हमेशा खुश रहते थे, और उनकी जो मेहमान नवाजी है, हॉस्पिटैलिटी, वो लोगों में प्रसिद्ध थी, फेमस थी।
इसकी वजह से कुछ उनके दोस्त भी थे, कुछ उनसे जलते भी थे, इस तरीके से था। अब होता क्या है कि इनका काम क्या था, किसका, अशोक मित्रन का, कि ये कैंटीन के पास उनकी एक टेबल थी जिस पर वो बैठे थे। उनका काम था कि जो अखबार आए अलग अलग तरीके के, उनमें अलग अलग टॉपिक्स की जो न्यूज़ है उसकी क्लिपिंग काट के फाइल में लगानी है, और जो क्लिपिंग नहीं काट पा रहा है उसे हाथ से भी लिखना है। तो इसके काम को देख के दूसरे लोगों को लगता था कि इनके पास कोई काम नहीं है, क्योंकि ये भी कोई काम है कि बैठे बैठे अखबार काट रहे हो। खैर, ये चूँकि बहुत अच्छे एस एस वासन के बहुत करीब थे, अच्छे थे, तो आ, इनकी नौकरी बढ़िया चल रही थी। फिर वहाँ जिक्र करते हैं ये एक लड़के के बारे में, ऑफिस बॉय, जो यहाँ जेमिनी स्टूडियो में कोई director, actor, screen play writer ऐसा कुछ बनने आया था, लेकिन उसको बना दिया मेकअप मेकअप मैन, और वो भी सबसे नीचे हरारकी। हरारकी का मतलब क्रम होता है, क्रम में सबसे नीचे। उसको करना क्या था, बहुत सारा मेकअप एक बर्त, बड़े से बर्तन में घोलकर जो वहाँ पे क्राउड रहता था, जो भीड़ रहती थी, उन पर लगाना पड़ता था। तो इस बात से वो बहुत दुखी था, और वो इसका जिम्मेदार कोथामंगलम सुबू को मानता था कि इन्होंने उसकी क्रिएटिविटी को समझा नहीं और यहाँ पर रख दिया है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थीं, और वो फ्रस्ट्रेटेड भी था, परेशान भी था, क्योंकि वो फिल्म जगत में कुछ बड़ा करने के लिए आया था लेकिन कर नहीं पाया था, मेकअप आर्टिस्ट बन, मेकअप मैन बन के रह गया था। इसके बाद वो एक वकील की बात करते जो यहाँ होता था कोठा, जिसका काम था कि भाई सही सलाह दो। वो वकील लोगों से बिल्कुल अलग था। बाकी सब लोग धोती पे, ये वो क्या कहते हैं, लुंगी पहनते थे और शर्ट पहनते थे खादी की, वो पैंट शर्ट कोट और टाई वाई भी लगाता था। दूसरा, वो हमेशा प्रॉब्लम क्रिएट करता था, सुलझाता नहीं था। एक एक्ट्रेस को उसने इतना डरवा दिया था कि ये हालत था कि उसने अपना काम छोड़ दिया था, काम छोड़ के चली गई थी। तो उसको लोग लीगल नहीं बल्कि इलीगल एडवाइज़र कहा करते थे। अशोक मित्रन को हर जगह की बातें मिलती रहती थीं। कैसे बातें मिलती रहती थीं? क्योंकि वो कैंटीन में बैठते थे और कैंटीन में सभी लोग आया जाया करते थे। फिर क्या होता है कि एक Poet आते हैं जेमिनी स्टूडियो में, जिनका नाम था स्टीफन स्पेंडर, जो इंग्लिश Poet थे, बहुत फेमस Poet थे, लेकिन यहाँ लोग उनको नहीं समझ पाए। क्यों नहीं समझ पाए? क्योंकि एक तो उनकी लैंग्वेज इंग्लिश थी, दूसरा वो राजनीतिक बातें करना, ये सब बातें करना, तो इससे क्या होता था लोगों को समझ में नहीं आती। वो फिल्म के, उनकी ज़िंदगी तो जो स्टूडियो में काम करते थे फिल्म के चारों ओर ही घूमती रहती थी, स्टूडियो के चारों ओर, तो उनको इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट था नहीं। इस इन ये भी कुछ अशोक मित्रन भी इनके उनके बारे में तब जान पाए जब जाके उन्होंने लंदन लाइब्रेरी में उनके बारे में कुछ पढ़ा, उनकी किताबें पढ़ी, उनके जर्नल्स पढ़े, तब उन्हें लगा कि अरे वो कितने बड़े Poet थे। एस एस वासन ने उनका इंट्रोडक्शन भी दिया था, लेकिन उनको भी ज़्यादा पता नहीं था। सो ये सारी चीज़ें थीं। ये लोग का राजनीतिक कोई वो नहीं था कि किसी पार्टी से एफिलिएटेड हों, बस वो गांधी जी को मानते थे और खादी पहनते थे, इससे ज़्यादा उनका कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन था नहीं। इसके अलावा जो चीज़ें थीं कि वो जो जो ये लोग थे, ये लोग हाँ कम्युनिज्म पर इन लोगों के विचार थे। कम्युनिज्म मतलब मार्क्सवाद, जिसे हम कहते हैं कि सभी समान होने चाहिए, गरीब अमीर समान होने चाहिए, ये सारी सोच उनको लगता था कम्युनिस्ट जो होते हैं वो हार्टले हार्टलेस अथीस्ट होते हैं। हार्टलेस अथीस्ट का मतलब है जो नास्तिक हैं, जो समाज में अराजकता फैलाते हैं। इस तरीके से इनके विचार थे, ठीक है। तो इस तरीके से ये बहुत सारी यादें हैं उनकी जो उन्होंने इस चैप्टर में मेंशन करी हैं। हम लोग one by one by one one question पढ़ेंगे और समझते जाएंगे, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन है, what does writer means, लेखक का क्या मतलब था। What does writer mean का मतलब, मतलब By the fiery misery, fiery misery का मतलब है कष्ट या पीड़ा। उस कष्ट से, कौन सा कष्ट? Of those subject to makeup, जो मेकअप करवाते थे उनको क्या कष्ट होता था? तो क्या कष्ट होता था? लाइटें जलती थी, बहुत तेज शीशे लगे थे चारों तरफ, तो उससे दिक्कत होती थी। देखो the writer means that fiery means the misery caused by the incandescent light. Incandescent का मतलब होता है लगातार, लगातार पड़ने वाली जो लाइट होती थी, lights that poured out, poured out मतलब गिराना, जो गिराती थी। इंटेंस हीट, बहुत ज़्यादा ताप, तेज ताप, intense heat. The makeup room of the Gemini studio had bright bulb, उसमें तेज चमकीले बल्ब हुआ करते थे, ब्राइट बल्ब हुआ करते थे, ब्राइट बल्ब, ठीक है, bright bulb in the room full of large mirrors, जो शीशों से भरा हुआ था, that reflected the glowing, glowing heat, जो तेज हीट पैदा करता था। अंडर सच ब्लेजिंग, ब्लेजिंग मतलब होता है झुलसाने वाली, झुलसाने वाली, ऐसी झुलसाने वाली such blazing heat makeup was done, makeup होता था, ठीक है। सो इसलिए ये कष्ट था। एक बार फिर से देख लो, the writer means the misery caused by the incandescent light, लगातार पड़ने वाला प्रकाश, that poured out, जो गिराता था, इंटेंस हीट, तेज रोशनी। The makeup room of the Gemini studio had bright bulbs, उसमें चमकीले बल्ब थे। In the makeup room full of large mirrors that reflect the glowing lights under such blazing heat, इतनी तेज गर्मी में या कहें झुलसाने वाली गर्मी में मेकअप वॉज डन, मेकअप होता था। अगला देखो, हाँ अगला देखो, what is the example of national integration. ये जो नेशनल इंटीग्रेशन है इसका मतलब है समावेश। समावेश मतलब मेलजोल, मतलब जेमिनी स्टूडियो के मेकअप रूम में पूरे देश के लोग काम करते थे। देखो the makeup team and also those who came and went, came मतलब आना, वेंट मतलब जाना, फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स, अलग अलग स्टेट से थे। It was headed by a Bengali, इसका हेड था Bengali. Next the in hierarchy, hierarchy मतलब होता है क्रम, आगे क्रम में कौन था? Was a Maharashtrian assisted by an Andhris, उसका असिस्टेंट कौन था? एक आंध्रा का था। A Madras Indian, Christian, Anglo Burmese, Burma के लोग भी थे, and other local Tamil. It was truly, truly मतलब सच में, ये सच में, it was truly a gang of nationally integrated, integrated मतलब मिले जुले, राष्ट्रीय मिले जुले, मिले जुले, नेशनली इंटीग्रेटेड मेकअप मैन, ठीक है। फिर से पढ़ लेते हैं, द मेकअप टीम, हाँ, the makeup team and also those who came and went from different states, अलग अलग स्टेट से थे। It was headed by a Bengali and next in hierarchy मतलब अगले ही क्रम में was an Maharashtrian assisted by an Andhris, a Madras Indian, Christian, Anglo Burmese and other local Tamil. It was truly a gang of nationally integrated मेकअप मैन ठीक है, अब थर्ड देखो what work did the office boy do office boy जो था, वो क्या काम करता था? In the Gemini studio what did why did he join the studio why was he disappointed disappointed का मतलब है निराश। और वो निराश क्यों था? किस बात से वो निराश था? अभी मैंने बताया वो निराश था क्योंकि वो आया था कुछ अच्छा करने के लिए और उसे बना दिया मेकअप मैन वो भी सबसे नीचे क्रम का। The office boy applied makeup to the crowd crowd का मतलब होता है भीड़। भीड़ पर मेकअप लगाता था भीड़ को। Mixing his paint in a giant vessel giant vessel मतलब होता है कि बड़े बर्तन में, बड़े बर्तन में अपना पेंट मिक्स करता था। Giant vessel and slapping slap मतलब थोपना, लगा देना और थोप देता था, थोपना। Giant slapping it on the crowd players पूरे प्लेयर्स मतलब जो क्राउड मतलब भीड़ पर लगा देता था, भीड़ के लोगों को। He had join the studio in the hope उसकी उम्मीद थी जब वो स्टूडियो जॉब किया था और बिकमिंग अ स्टार एक्टर कि अच्छा एक्टर बन जाए टॉप स्क्रीन राइटर राइटर लेखक बन जाए डायरेक्टर और लिरिक राइटर या गाना लिखने वाला बन जाए। He was bit a poet bit a poet मतलब थोड़ा सा कवि था वो। He was disappointed वो निराश था as he was placed low even in the hierarchy of makeup man hierarchy का मतलब है क्रम। मेकअप मैन के क्रम में भी उसे सबसे नीचे रखा गया था। एक बार फिर से पढ़ लो office boy applied makeup to the crowd crowd पर लगाता था क्राउड पर भी एक क्राउड्स का क्राउड कर देना, ठीक है, ये ऐसा हटा देना। Mixing his paint in the giant vessel and slapping it on the crowd crowd पे लगाता था crowd player he had join the studio in the hope of becoming a star actor और a top screen writer director lyric writer he was a bit of a poet मतलब थोड़ा वो Poet टाइप का आदमी था। He was disappointed वो निराश था as he he was placed low even the hierarchy of makeup man makeup man की क्रम में भी उसे सबसे नीचे रखा गया। आगे देखो। Fourth question why did the author appears to be doing nothing in the doing nothing at the studio ऐसा क्यों लगता था कि लेखक के पास कोई काम ही नहीं स्टूडियो में वो कोई काम नहीं करता? देखो, अभी मैंने बताया था स्टोरी में कि वो क्लिपिंग काटते थे खबर की तो लोग, दूसरे लोगों को लगता था कि कोई काम ही नहीं है। The author's job to cut the newspaper clipping clipping का मतलब है यहाँ cutting clipping on wide variety of top subject wide variety मतलब कई प्रकार के, कई प्रकार के टॉपिक्स पर subject and store them in files many of these to be written out in hand ज़्यादातर हाथ से भी लिखे जाते थे। Seeing him sitting at his desk ये देख कर के वो अपने डेस्क पर बैठे हैं and tearing up newspapers most people thought that he had nothing to do at studio ज़्यादातर लोगों को लगता था कि स्टूडियो में कुछ करने के लिए इनके पास काम नहीं है। तो समझ में आ गया होगा कि भाई वो क्लिपिंग काटते थे, इसलिए लोगों को लगता था कि इनके पास कोई काम नहीं है। अगला देखो why was the office boy frustrated जो ऑफ़िस बॉय था वो परेशान क्यों था? फ्रस्ट्रेटेड मतलब परेशान।
निराश, हताश। क्यों था? Who did he show his anger on? Anger मतलब गुस्सा, अपना गुस्सा किस पर निकालता था? तो उसको चूंकि वो हीरो बनने आया था, बना दिया था उसे मेकअप मैन, तो उसे कोथामंगलम सुब्बू पर गुस्सा आती थी, क्योंकि उसको लगता था कि उसके अपमान के लिए यही जिम्मेदार है। देखो, the office boy was frustrated because his hopes of making big, making big मतलब कुछ बड़ा करना, in the movie world failed, असफल हो गया था वो कुछ बड़ा करने में। He vent his anger and frustration on Kothamangalam Subbu, वो कोथामंगलम सुब्बू पर अपना गुस्सा निकालता था। क्यों? Subbu the number two in studios whom he held responsible, जिन्हें वो क्या मानता था? रिस्पॉन्सिबल मानता था, जिम्मेदार मानता था, और डिसऑनर निगलेक्ट, डिसऑनर मतलब अपमान, अपने अपमान के लिए वो उन्हें जिम्मेदार मानता था। ठीक है, तो कोथामंगलम सुब्बू पर गुस्सा कर निकालता था, क्यों? क्योंकि जो वो करना चाहता था वो कर नहीं पाया। Who was Subbu's principal, Subbu के गुरु कौन थे? प्रिंसिपल, उनके जो गुरु, गुरु कह ले मालिक जो एस एस वासन थे वही उनके गुरु थे। देखो, S S Vasan the founder of Gemini studio was the boss and Subbu's principal in the studio, वही बॉस थे वही प्रिंसिपल थे। Subbu had a great loyalty, loyalty मतलब वफादारी, वफादारी, सुबू बहुत वफादारी थी टू हिम, उनके लिए। He made him identify himself with his, this made him identify himself with his principal completely, और इससे पता चलता है कि वही उनके गुरु थे। He turn his entire, entire का यहाँ मतलब है संपूर्ण, वो अपनी पूरी क्रिएटिविटी लगा देते थे इन प्रिंसिपल्स एडवांटेज, एडवांटेज मतलब लाभ, अपने मालिक के लाभ के लिए। एक बार देखो, S S Vasan the founder of Gemini studio was the boss and Subbu's principal, वही बॉस थे वही सुबू के क्या कहें गुरु थे। In the studio Subbu had a great loyalty to him, this made him identify himself with his principal completely, और इससे पता चलता है कि वो उनके गुरु थे। He turn his entire creativity to his principal's advantage, और वो पूरी क्रिएटिविटी लगा देते थे अपने मालिक के लाभ के लिए। आगे देखेंगे अगला वाला, Subbu is describe as a many sided genius. Genius का मतलब होता है होशियार। सुबू कई चीज़ों में, सॉरी होशियार, कई चीज़ों में होश, होशियार थे, मतलब बहुत इंटेलिजेंट आदमी थे, बहुत होशियार थे कई चीज़ों में। तो उनकी कोई भी चार क्वालिटी बताइए, ठीक है। Many sided genius, list four of his special abilities. देखो, Subbu was a many sided genius, he was born as Brahmin. सबसे पहले तो उनका जन्म ब्राह्मण के रूप में हुआ था। It is it is a virtue in itself, ये अपने आप में एक गुण था। वर्च्यू मतलब होता है गुण, ये अपने आप में एक गुण था। It exposed him, इससे उन्हें मौका मिल जाता है। Exposed him to more affluent, affluent का मतलब है समृद्ध, more affluent situations and people. Second, he had the ability to look cheerful at all times, हमेशा खुश रहते थे। Third, the he all he always had work for somebody, मतलब वो हर किसी का काम जानते थे, हर किसी को काम बता देते थे। Fourth, he had great loyalty to his principal S S Vasan. पहला वो ब्राह्मण थे, दूसरा वो खुश रहते, ठीक है, वो हमेशा खुश रहते थे, उनके पास सबके लिए काम होता था और वो चौथे वफादार थे एस एस वासन के। यही उनकी चार क्वालिटीज़ हैं, ठीक है। अब अगला देखते हैं, Why was the legal adviser referred as the oppose opposite by others? Legal मतलब एडवाइजर मतलब जो वकील था उसको लोग अपोजिट मानते थे, इलीगल एडवाइजर कहते थे, ऐसा क्यों? देखो the lawyer was only at the studio who wore, wore मतलब यहाँ है पहनना, जो पहनता था पहनना, wore pants tie and sometimes coat, और कभी कभी कोट, अनलाइक, अनलाइक मतलब अलग, अलग, बिल्कुल अलग, डिफरेंट, अनलाइक अदर दूसरों से अलग, हु वोर जो पहनते थे khadi dhoti and shirt. His job was to give support advice on problems, उसका काम था कि समस्याओं के पर सलाह दो, ठीक है, सॉल्व सोल्यूशन दो। But he in fact, in fact मतलब वास्तव में, वास्तव में, in fact he created problems. He brought the career of a brilliant actress to an end by terrorising. Terrorising का मतलब है डराना, डराना, उसे डरा, terrorising her. He was rightly call an illegal adviser, उसे लोग सही कहते थे इलीगल एडवाइजर। एक बार फिर से देखो, the lawyer was the only one at the studio, lawyer अकेला था स्टूडियो में, who was who wore pant tie and sometimes a coat, unlike others who wore khadi dhoti and shirt, जो दूसरे खा दूसरे खादी धोती शर्ट पहनते थे। His job was to give support and advice on problems but in fact he created problems, वो समस्याएँ पैदा करता था। He brought a career of a brilliant actress on to an end, उसने एक बहुत ही ब्रिलियंट एक्टर का करियर अंत कर दिया था बाय टेरराइजिंग मतलब डराकर हर उसे। He was rightly call an illegal adviser, उसे सही कहते थे कि वो लीगल नहीं इलीगल एडवाइज़र है। अब उसी से मिला हुआ क्वेश्चन है कि वो लॉयर अलग थलग क्यों पड़ जाता था, क्योंकि वो he was a man of cold logic. Cold logic का मतलब होता है, जैसे इसमें लिखा ना man of cold logic, cold logic मतलब निराशावादी, वो निराशावादी आदमी था, निराशावादी, ठीक है। तो एक बार पढ़ते हैं, what made the lawyer stand out of the others at Gemini studio. Stand out of the others मतलब दूसरों से अलग, ये लिखा है स्टैंड आउट ऑफ अदर्स मतलब दूसरों अलग, दूसरों से अलग क्या चीज़ थी उसमें, या वो क्या चीज़ वजह से दूसरों से अलग थलग पड़ जाता था। देखो the lawyer stand out, the lawyer wore pants tie and sometimes a coat. Wore का मतलब अभी मैंने बताया था पहनना, ये वोर का मतलब है पहनना। Pants tie and sometimes a coat, while all wore khadi dhoti and white shirt, बाकी सब खादी धोती और शर्ट पहनते थे। He looked alone and helpless, वो बिल्कुल अकेला और असहाय दिखता था। He was man, man of man of cold logic, वो बहुत ही निराशावादी व्यक्ति था। मैन ऑफ कोल्ड लॉजिक मतलब निराशावादी व्यक्ति। In a crowd of dreamers, सपने देखने वाले, जो लोग सपने देखते थे उनको निराश करता था वो, ठीक है, सपने देखने वाले लोगों में वो बहुत ही निराशावादी व्यक्ति था। He was neutral among Gandhis and khadis, और वो न्यूट्रल रहता था, उसे ना गांधी जी से मतलब था ना खादी से मतलब था, ठीक है, वो तो अपना काम से मतलब रखता था। अगला देखो, did the people at Gemini studio have any particular political appreciation, राजनैतिक संबंध, पॉलिटिकल एप्रिसिएशन मतलब राजनैतिक संबंध, क्या जेमिनी स्टूडियो के लोगों के राजनैतिक संबंध थे किसी राजनीतिक पार्टी से? नहीं, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं था, बस वो गांधी जी को खादी पहनते थे, गांधी को मानते थे। हाँ, कम्युनिज्म पर उनके विचार थे, कम्युनिज्म को लेके वो ये बात मानते थे।
अब देखो the people at Gemini Studio wore khadi and worship Gandhi but beyond that इसके अलावा बियॉन्ड दैट मतलब इसके अलावा इसके अलावा बियॉन्ड दैट सॉरी अलावा है। इसके अलावा that they had no particular political political interest और अंडरस्टैंडिंग ना तो समझती इंटरेस्ट था, ना अंडरस्टैंडिंग थी। They had opinion on communism communism पर ज़रूर उनके ओपिनियन थे। कम्युनिज्म वो कहते थे कम्युनिज्म पे थे विच दे लोथ लोथ मतलब घृणा करना, जिससे वो घृणा करते थे। And look down on communist और कम्युनिस्ट को नीची नज़र से देखते थे। दे कंसीडर्ड वो मानते थे कम्युनिस्ट हार्टलेस अथीस्ट ये जो है लिखा ना हार्टलेस अथीस्ट नास्तिक। वो कहते थे ये लोग नास्तिक हैं डिवाइड ऑफ़ इमोशंस इनके अंदर भावनाएँ नहीं हैं डिवॉइड मतलब वंचित। ये लोग वंचित हैं कैसे फीलिंग से, भावनाओं से कम डिवॉइड ऑफ़ इमोशंस ठीक है। आगे देखो दे बेंट हाँ they bent about letting loose anarchy in society ये समाज में अनार्की फैलाते हैं। अनार्की मतलब होता है अराजकता। अराजकता फैला देते हैं लोग समाज में, ठीक है। तो इसलिए वो लोग इनसे नफरत करते थे, बाकी उनको राजनीति से कोई लेना देना नहीं था। अब ये है री आर्म हाँ rearmament army welcomed at Gemini Studio. Rearm हाँ जो री आर्म अमेंट आर्मी थी, एक एक संस्था थी जो कि जगह दुनिया में जा जाके अलग अलग नाटक किया करती थी, ठीक है। तो इसे जेमिनी स्टूडियो में क्यों बुलाया गया था नाटक करने के लिए? एक्चुअली में इसमें एस एस बासन के कुछ इंटरेस्ट थे। देखो the moral re moral rearmament army was invited to stage to stage to हाँ invited to stage to play place मतलब होता है फॉर यहाँ फॉर कर देना stage for two place for two place which were more like plain homilies plain homilies का मतलब होता है लेक्चर जैसे लेक्चर भाषण, इसे हम कह सकते हैं लेक्चर या भाषण कह लो या नैतिकता पर कुछ सिखाना कह लो, ऐसा कुछ। होमलीज जैसे जैसे सरमन है, सरमन का मतलब उपदेश होता है, ठीक है, सरमन और लेक्चर उपदेश। उपदेश टाइप के नाटकों के लिए दो तरीके के नाटक थे। For the Gemini family I हाँ it was discovered only later ये बाद में पता चला, वो वो बुलाया तो सबसे तो ये कह के बुलाया गया था कि मोरल लेक्चर के लिए बुलाया, लेकिन it was only discovered मतलब पता चलना, बाद में पता चला, पता चलना, ठीक है, डिस्कवर्ड का मतलब है पता चलना। Later that the group was a part of movement countering international communism, ये ग्रुप ग्रुप जो है उस मूवमेंट का, उस आंदोलन का, मूवमेंट मतलब यहाँ है आंदोलन, उस आंदोलन का हिस्सा है जो किसको काउंटर कर रहा है, कम्युनिज्म को काउंटर कर रहा है। And Vasan had invited them under the influence of his political interest, और बासन ने उन्हें इसलिए बुलाया था क्योंकि उससे उनका राजनीतिक हित, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस मतलब प्रभाव, कि उनका राजनीतिक प्रभाव थोड़ा बढ़ जाए, बस इसलिए बुलाया था, बाकी कुछ नहीं। हालाँकि लोगों को ये कह के बुलाया था कि जो हम मोरल री आर्मामेंट आर्मी को बुला रहे हैं, ये कोई सेना मैना नहीं थी, एक संस्था है इंटरनेशनल लेवल पर जो कम्युनिज्म का विरोध करती है, तो अपने अपने नाटकों के द्वारा, तो इसलिए उसे यहाँ बुलाया गया था और इसका कोई वो नहीं था।
ठीक है, अगला है name one example to show that Gemini Studio was influenced by the plays stage by M R M R A M R A मतलब मोरल रीआर्ममेंट आर्मी। देखो एम आर ए ने के जो बैकग्राउंड थे, जो सनसेट के सनराइज सनसेट के जो सीन थे, उससे जो ये लोग जेमिनी स्टूडियो वाले बहुत प्रभावित हुए। बाकी सारे तमिल प्लेस के फिर सारे शुरुआत के सीन बदले गए। देखो M R A stage two plays Jotham Valley, दो प्ले उन्होंने करे थे, दो नाटक, एक का नाम था जोथम वैली, एक था forgotten factor. Their high qual high quality costume, costume का मतलब होता है पोशाक, कपड़े जो पहने जाते हैं, पोशाक। उनके high quality costume and well made sets earn a lot of admiration. Admiration मतलब तारीफ, उन्हें इनकी इन चीज़ों को लेकर बहुत तारीफ हुई थी। Their sunrise and sunset scene impress them so much, उनके सनराइज और सनसेट सीन से बहुत इंप्रेस हुए थे लोग। That all Tamil plays started reproducing, कि जितने तमिल नाटक थे उन्होंने अपने बने बनाए नाटक, उन्होंने अपने सनराइज और सनसेट सीन को रिप्रोड्यूस करा। The scene with the bare stage, एक खाली स्टेज, बेयर मतलब होता है बिल्कुल खाली, खाली स्टेज पर bare stage with a background, हाँ अ वाइट बैकग्राउंड, जिसमें सफ़ेद बैकग्राउंड रहता था, कर्टेन पर्दा रहता था पीछे सफ़ेद बैकग्राउंड का, and tune playing the flute, और बांसुरी की फ्लूट मतलब बांसुरी की धुन बजती थी। मतलब रिआर्ममेंट आर्मी के जो प्लेस थे जोथम वैली और फॉरगॉटन फैक्टर, उससे क्या था कि जो भी जितने इतने लोग प्रभावित हुए उनके सनराइज और सनसेट सीन से कि सारे सारे के सारे जो तमिल प्लेस थे उनने अपने सनराइज और सनसेट को सीन को फिर से फिल्माया, जिसमें बांसुरी की धुन बजती थी, खाली स्टेज होती थी और पीछे एक सफ़ेद बैकग्राउंड होता था। इस चीज़ से वो लोग बहुत इंप्रेस हुए थे। Who was the S S Vasan, who was the boss of S Gemini Studio? Gemini Studio का बॉस कौन था? S S Vasan. S S Vasan the founder of Gemini Studio was the boss. Apart from, apart from मतलब के अलावा, के अलावा, अपार्ट फ्रॉम प्रोड्यूसिंग फिल्म्स, फिल्में बनाने के अलावा he was editor of a popular Tamil weekly आन हाँ आनंदा विकटन। आनंदा विकटन करके एक वीकली पेपर था, वीकली मतलब जो सप्ताह में निकाला जाता है, उसके वो एडिटर भी थे। He was a great admirer of scholarly people. Scholarly मतलब होता है शिक्षित, शिक्षित लोगों की बहुत तारीफ करते थे वो, या उनसे बहुत प्रभावित रहते थे। Subbu seem to enjoy an intimate relationship with him. Subbu के उनसे बहुत इंटीमेट रिलेशन थे, मतलब कहें घनिष्ठ, इंटीमेट का मतलब होता है घनिष्ठ, घनिष्ठ संबंध थे। Mister Vasan is projected as a bit of showman here, ऐसा लगता है कि वो ही शोमैन थे। शोमैन मतलब जो कुछ करता धरता थे सब वही थे। तो S S Vasan the founder of Gemini Studio was the boss. Apart from producing films he was editor of a popular Tamil weekly Ananda Vikatan. Ananda Vikatan के वो क्या थे?
एडिटर थे, संपादक थे। He was great admirer of scholarly people. Scholarly मतलब पढ़े लिखे, पढ़े लिखे लोगों की बहुत तारीफ करते थे। Subbu seem to enjoy an intimate relationship with him. Subbu के उनसे बहुत अच्छे संबंध थे। Mister Vasan is projected as a bit of showman here. यहाँ मिस्टर वासन को ही कर्ता धर्ता के रूप में बताया गया है। अब ये फोर्टीन है, नंबर ऊपर डला है, आंसर नीचे है। What cause the lack of communication between the Englishman and the people at Gemini studio. Englishman मतलब जो poet आए थे स्टीफन स्पेंडर, उनके बीच में और जेमिनी स्टूडियो के लोगों के बीच में कम्युनिकेशन अच्छे से नहीं हो पाया। तो पहले तो उनकी लैंग्वेज इंग्लिश थी, दूसरा उनके विचार पॉलिटिक्स को लेकर, जो कि जेमिनी स्टूडियो वालों को उनसे कुछ लेना देना नहीं था। इंग्लिश मैन स्पीच वॉज हाँ peppered with words like freedom. Peppered मतलब लिखे हुए, उनके शब्दों, उनके भाषण में लिखे रहते थे या कहें यूज़ करते थे। क्या यूज़ करते थे? विद वर्ड्स लाइक फ्रीडम, जैसे आज़ादी, डेमोक्रेसी, प्रजातंत्र, प्रजातंत्र, democracy and and the Gemini studio had no political interest. और जेमिनी स्टूडियो के लोगों को कोई राजनीतिक इंटरेस्ट था नहीं। So they were dazed. Dazed का मतलब वो था ऊँघना, नींद आना, इसलिए उन्हें नींद आ जाती थी, नींद उनके भाषणों में। Dazed and a silent audience, चुपचाप बैठे रहते थे। Also English accent, English man's accent was difficult to understand. उनके जो बोलने का एक्सेंट था, जो तरीका था, वो भी समझ में नहीं आता था। Because of which all communication had failed, और इस वजह से उनका सारा का सारा जो उनके बीच का कम्युनिकेशन था वो फेल हो गया। He was basically a poet, वो एक कवि थे। And that made no sense to the people whose life centre around a film studio. और इसलिए poet जिन लोगों की जी ज़िंदगी सेंटर्ड मतलब चारों ओर घूमती थी स्टूडियो को, उनको poet से क्या लेना देना था। तो उनका एक्सटेंट, उनकी बात जैसे शब्द फ्रीडम, डेमोक्रेसी, ये सब लोगों को समझ से परे था, उनको समझ में नहीं आते थे। इसलिए उनकी बात उसमें वो डेज, डेज मतलब ऊँगते थे लोग बैठ के, साइलेंट ऑडियंस बन जाते थे, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता था। नेक्स्ट देखो, why was Englishman's visit refer हाँ refer to an unexplained mystery. Unexplained mystery मतलब अनसुलझा रहस्य, अनसुलझा रहस्य था उस poet का आना, मतलब कि वो क्यों आए वहाँ पर एक फिल्म स्टूडियो में, कवि का क्या मतलब था, तो ये सब समझ में नहीं आया लोगों को वो आए क्यों। The Englishman was a poet whose name was not familiar. पहले तो वो poet थे और उनका नाम लोग, उनके नाम से लोग परिचित नहीं थे, फैमिलियर नहीं था उनका नाम, ठीक है, तो उनके नाम से लोग परिचित भी नहीं थे ज़्यादा, फैमिलियर मतलब परिचित, परिचित नहीं थे। इन हिज स्पीच, अपनी स्पीच में ही टॉक अबाउट थ्रिल, थ्रिल मतलब रोमांच, वो रोमांच की बात करते, ठीक है, थ्रिल रोमांच। एंड ट्रेवल्स, ट्रेवल्स का मतलब होता है परेशानियाँ, ट्रेवल्स मतलब परेशानियाँ, परेशानियाँ, ठीक है, ट्रेवल्स मतलब परेशानियाँ। Thrill and travels of a English poet, poet के जीवन का रोमांच और परेशानियों की बात वो करते थे। Which made no sense for the simple people at Gemini studio, जिसका कोई मतलब नहीं था आम लोगों के लिए जेमिनी स्टूडियो में।
Who had no exposure other than film, जिन जिन जिन्हें फ़िल्म के अलावा कुछ और आता ही नहीं था, तो उनको क्या पता कवि के जीवन का रोमांच क्या होता। Because of which all communication had failed, उसके वजह से सारा कम्युनिकेशन फेल्ड हो गया। He was basically a poet and that made no sense to the people whose life centre around a film studio. वास्तव में वो एक Poet थे और इस वजह से जो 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 जो, जो जिन लोगों का जीवन फ़िल्म स्टूडियो के चारों तरफ़ घूमता है उस उसको रेफर्ड फ़िल्म स्टूडियो, ठीक है, वो एक Poet थे who had exposure then film. आगे देखो, simply people had neither Gemini studio who had no exposure than films and so they were not interested, इसलिए वो इंटरेस्टेड नहीं थे। These simple people had neither taste nor English poetry, neither taste for English poetry nor political interest. ऐसे लोगों का ना तो कोई जो स्टूडियो में लोग हैं ना तो उन्हें पोएट्री से कुछ लेना ना था ना राजनीति से। Hence his visit refer to an unexplained mystery, और इसलिए उनकी विजिट एक अनएक्सप्लेन मिस्ट्री बन गई। तो फिर से देखो, the English man was the poet whose name was not familiar, लोग उनके नाम से परिचित नहीं थे। In his speech he talked about thrills and travels of English poet, वो बताते थे रोमांच और परेशानियों के बारे में एक अंग्रेज Poet के, which made no sense for the simple people at Gemini studio who had no exposure. Exposure मतलब जिसकी पहुंच, इनकी पहुंच नहीं थी, अदर देन फ़िल्म के अलावा कहीं और पहुंच नहीं थी। And so they were not interested, इसलिए उन्हें कोई रुचि नहीं थी। These simple people had neither taste nor English, neither taste for English poetry nor political interest, hence his visit is referred as an unexplained mystery, इसलिए उनकी विजिट अनएक्सप्लेन मिस्ट्री बन गई जिसका कोई मतलब नहीं था। ठीक है, आगे देखो, who was the English visitor to the studio, कौन था वो इंग्लिश विजिटर जो स्टूडियो में आया था। The English visitor to the studio was the poet Stephen Spender, editor of, editor मतलब संपादक, British periodical the Encounter. Encounter पे एक साप्ताहिक पेपर आता था ब्रिटिश में, वो उसके एडिटर भी थे। How did the author discover who the English visitor to the studio, लेखक को कब पता चला या कैसे पता लगाया कि कौन था वो इंग्लिश विजिटर। देखो, the author discovered his identity by reading his name on the pages of the Encounter in the British Council library. Encounter paper में ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी में उन्होंने उनका नाम पढ़ा। He also knew about him from the paperback edition of book the God that failed. एक किताब थी द गॉड दैट फेल्ड, एक छः सात निबंधों का संग्रह है जिसमें स्टीफन स्पेंडर का भी हिस्सा था, तो उस किताब पर नाम पड़ा और ब्रिटिश पीरियडिकल मतलब जो अंग्रेजी अखबार आता था एनकाउंटर, उस पर पढ़ा, उससे उन्हें पता चला कि वो कौन था थे। जब तक वो वहाँ रहे तब तक तो पता ही नहीं चला वो कौन थे। Who was the, हाँ, what does the God that failed refer to, जो गॉड जो किताब थी गॉड फेल्ड रेफर, उसका क्या मतलब है, किस बारे में थी वो किताब। देखो, the God that failed refers to the book that was a हाँ कंपाइलेशन, कंपाइलेशन मतलब है यहाँ संग्रह, संग्रह था ऑफ सिक्स ऐसे छः निबंधों का, बाय सिक्स इमिनेंट, इमिनेंट मतलब होता है प्रतिष्ठित, प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित। Man it was low price student edition, एक सस्ता सा एडिशन था स्टूडेंट के लिए, released on come to commemorate. Commemorate का मतलब होता है मनाना, मनाना, मनाना मतलब किसी व्यक्ति को मनाना नहीं, जश्न मनाना या याद में, या किसकी याद में, the fifth anniversary of Russian revolution, Russian क्रांति की पचासवीं सालगिरह मनाने के लिए। It dealt with the author's disillusion with communism, ये बताता है काय के बारे में, लेखक के डिसइल्यूजन मतलब होता है भ्रम, क्या क्या कहते हैं, मोहभंग, मोह भंग होने के लिए, काय कैसे मोह भंग होना, कम्युनिज्म से मोह भंग होना, उसके बारे में था, ठीक है। चलो तो अभी इस वीडियो में इतने ही रखते हैं, इन शॉर्ट को कर लो, फिर मैं कल एक लॉन्ग का वीडियो अलग से बना के डालूंगा, ठीक है।